Hi guys, my name is Nitish and you're welcome to my YouTube channel. So इस यूट्यूब चैनल को रन करते करते मुझे चार साल हो चुके हैं ऑलमोस्ट और आपको पता है इन चार सालों में मेरा सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी क्या रहा है while making videos the answer is quality. So I have always made sure कि अगर मैं इस चैनल पे एक भी वीडियो डाल रहा हूँ तो क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। बट मैंने धीरे धीरे ये रियलाइज़ किया कि जब आप क्वालिटी के पीछे बहुत जाते हो ना तो आप एक चीज़ पे मिस आउट करते हो और वो है quantity. And I am pretty sure आप लोगों को मुझसे <clears throat> हज़ार शिकायतें होंगी, बट उसमें से जो सबसे बड़ी शिकायत होगी वो ये होगी कि सर आप इनफ वीडियोस नहीं डालते हो, आ, हमारे पास इतने सारे टॉपिक्स का रिक्वेस्ट है बट आप फुलफिल नहीं कर रहे हो। <clears throat> इनफैक्ट मैंने अभी तक पिछले दो सालों में सिर्फ दो paid courses निकाले हैं, जबकि मुझे ऑन अ डेली बेसिस अलग अलग कोर्सेज का रिक्वेस्ट आता है। But somehow I am not able to do that because जब आप क्वालिटी के पीछे जाते हो तो फिर quantity फुलफिल नहीं होता है। It's it's a trade off situation. So इस साल की शुरुआत में uh, जब मैं सोच रहा था कि इस साल मेरा न्यू ईयर रेजोल्यूशन क्या होना चाहिए, तो मुझे ये लगा कि किसी तरीके से अगर मैं ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाऊँ कि मैं क्वालिटी भी दे पाऊँ और मैं quantity भी दे पाऊँ, तो फिर शायद मैं बहुत लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ और अपनी भी। तो तब मुझे आइडिया आया कि <clears throat> there is only one way to solve this problem. मैं अकेला क्वालिटी प्लस quantity डिलीवर नहीं कर सकता, मेरे पास सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स हैं। बट what if मैं टीचर्स की एक टीम बनाऊं, ऐसे टीचर्स की टीम बनाऊं जो सब के सब बहुत बढ़िया क्वालिटी Education प्रोवाइड कर पाएं, तो फिर हम सब लोग मिल करके not only quality provide कर देंगे बट साथ ही साथ quantity भी प्रोवाइड कर देंगे। एंड उसके बाद से मैंने एक जर्नी स्टार्ट की और वो जर्नी पिछले चार पाँच महीनों से चल रही है और आपको पता भी है उसके बारे में। मैंने बहुत ओपनली बताया था इस चैनल पे कि हम टीचर्स हायर कर रहे हैं, हमारा टीचिंग, हमारा हायरिंग प्रोसीजर क्या होगा। फिर हमने around twenty free courses conduct कराए। सो इन शॉर्ट पिछले चार महीनों में uh, या पाँच महीने कह सकते हो आप, इन पाँच महीनों में मैंने बहुत सारा पैसा खर्चा किया है, uh, बहुत सारा टाइम स्पेंड किया है और बहुत एफर्ट लगाया है to find out some very good teachers. And I am really happy to share कि फाइनली मेरे पास एक ऐसी टीम बन गई है जहाँ पे मेरे पास ऐसे पूल ऑफ टीचर्स हैं जो मुझे लगता है कि बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाना जानते हैं। सो अब उसके बाद का प्लान क्या है? उसके बाद का प्लान बहुत सिंपल है, आप लोगों के लिए ढेर सारे कोर्सेज लाने, फ्री वाले भी और पेड वाले भी। तो free courses तो हम आपके लिए ऑलरेडी ला ही रहे हैं, आपको ऑलमोस्ट हर एक दो हफ्ते पे हम एक नया कोर्स ला के दे रहे हैं, but at the same time हम बिहाइंड द सीन्स कुछ paid courses के ऊपर भी काम कर रहे हैं। और मेरा ये प्लान है कि अगले एक साल में हम लोग टेन paid courses निकालेंगे आ, कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर जिनका बहुत डिमांड है इंडस्ट्री में। और आज का वीडियो बहुत स्पेशल है because आज हम लोग ऐसा फर्स्ट paid course release करने वाले हैं, लॉन्च करने वाले हैं। और जो हमारा फर्स्ट paid course होने वाला है उसका टॉपिक है Power BI, right? So I am pretty sure आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि वाई Power BI, पहला course Power BI पे क्यों है? तो चलो मैं आपको समझाता हूँ कि Power BI को हमने क्यों चूज किया सबसे पहले पढ़ाने के लिए। सो वाई Power BI का अगर मैं आपको वन वर्ड आंसर दूँ तो वो वन वर्ड होगा डिमांड। सो बहुत सारी जॉब ओपनिंग्स हैं डेटा एनालिस्ट और बिजनेस एनालिस्ट प्रोफाइल के लिए, और गेस what, वो सारी की सारी जॉब प्रोफाइल्स में जो एक कॉमन स्किल आपको रिक्वायर्ड होगी वो है Power BI. और मैंने ये नोटिस किया कि Power BI के बहुत ज़्यादा अच्छे रिसोर्सेज इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं है। अगर आप यूट्यूब पे जाओ वहाँ पे भी आपको लिमिटेड कोर्सेज और लिमिटेड चैनल्स दिखाई देते हैं, और हमारे चैनल पे भी हमने Power BI related ज़्यादा कंटेंट नहीं डाला है। So this was the main reason जिसकी वजह से मैंने सबसे पहले ये सोचा कि हम Power BI से स्टार्ट करते हैं। सो, uh, एक बार मैं काम करता हूँ, क्विकली आपको एक वॉक थ्रू देता हूँ हमारे कोर्स के बारे में कि हमारा ये जो Power BI का कोर्स है इसमें क्या होने वाला है, ठीक है। सो, अगर हम कोर्स ऑफरिंग्स की बात करें तो सबसे पहला डाउट ये आता है कि कैसा कोर्स है, लाइव है या फिर रिकॉर्डेड है। So just like any other course on CampusX, ये कोर्स भी लाइव कोर्स होगा जहाँ पे या हमारे टीचर्स आ करके लाइव क्लासेस लेंगे, ठीक है। सो इन टोटल हमने आपके लिए 25 लाइव क्लासेस प्लान की हैं। सो ट्वेंटी फाइव क्लासेस मतलब रफली 50 आवर्स का आपका कोर्स ड्यूरेशन होने वाला है। In terms of length of the course अगर आप बात करो तो हम एक वीक में दो क्लासेस लेंगे, तो रफली आप ऐसा समझ के चलो कि ऑलमोस्ट थ्री मंथ्स का ये कोर्स रहने वाला है, ठीक है। uh, अगली चीज़ है कि जो करिकुलम है वो हमने बहुत टाइम लेकर के और बहुत अच्छे से प्लान करके बनाया है। इनफैक्ट मैं काम करूँगा इस वीडियो के साथ ये जो हमारा सिलेबस है ये मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। सो you can see यहाँ पर हमने डे बाय डे प्लान किया है पूरे के पूरे करिकुलम को। और एक चीज़ जो आप नोटिस करोगे वो ये है कि ये बहुत uh, अच्छे से सोच के बनाया हुआ करिकुलम है और हमने कोशिश की है कि ये करिकुलम बहुत कॉम्प्रिहेंसिव हो, which means कि कुछ भी छूटे ना। एंड that is why हमें ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव डेज लग रहे हैं Power BI complete करने में। बाकी जगहों पे आप देखोगे कि बीस से पच्चीस घंटे में Power BI खत्म कर दिया जाता है, बट हम थोड़ा और डीप जाने की कोशिश कर रहे हैं। सो, यहाँ पे आपको Power BI की सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, DAX, Power Query, M language, ये सारे टॉपिक्स जो भी लाइक इन डेप्थ रिक्वायर्ड होता है Power BI को अच्छे से समझने के लिए, वो आपको पढ़ाया जाएगा। अलॉन्ग द वे आपको प्रैक्टिकली डेटा सेट्स के ऊपर काम करके दिखाया जाएगा, मल्टीपल डेटा सोर्सेज के ऊपर काम करके दिखाया जाएगा, ईटीएल पाइपलाइंस बनाना सिखाया जाएगा। और लास्ट में हमारे uh, दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें और हैं इस पूरे करिकुलम में। वन ऑफ देम इज़ कि we will have one और two sessions on interview questions, because interview में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए। और सेकंड, हमने एक छोटा सा मॉड्यूल ऐड किया है कि जेन एआई कैसे Power BI को और इनेबल कर रहा है, तो वो आपको एक सेशन में पढ़ाया जाएगा। तो ये मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। uh, और लास्ट में हम अराउंड आपको तीन से चार Industrial Projects करा के uh, दिखाएँगे, ठीक है। तो करिकुलम पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे को लगता है कि हमने काफ़ी मेहनत की है। uh, पाँच प्रोजेक्ट्स कराए जाएँगे आपको इस पूरे कोर्स में। सो uh, अगर आप देखना चाहो लिस्ट क्या है, तो यहाँ पे नीचे हमने लिस्ट ऑफ प्रोजेक्ट्स ऐड कर रखा है। अभी हमने एग्जैक्टली डिसाइड नहीं किया है कि इनमें से कौन सा प्रोजेक्ट हम कराएँगे। सो uh, थोड़ा आप लोगों से भी हम लोग फीडबैक लेंगे कि कौन सा प्रोजेक्ट आप करना चाहते हो। सो uh, ये भी आप यहाँ पे देख सकते हो। और उसके बाद एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है इस कोर्स में कि आपको लाइव डाउट क्लियरेंस प्रोवाइड किया जाएगा, विच मीन्स हमने कुछ ऐसा प्लान किया है कि जैसे ही दो क्लासेस होंगी उसके बाद आपका एक डाउट क्लियरेंस क्लास होगा, ठीक है। सो एक वीक में आपकी तीन क्लासेस होंगी, दो क्लासेस नॉर्मल सेशंस होंगे और उसके बाद एक डाउट क्लियरेंस सेशन होगा और ये अगले वीक रिपीट होगा। तो ये स्ट्रक्चर हम लोग फॉलो कर रहे हैं बिकॉज वी फील कि लाइव क्लास के टाइम पे <clears throat> डाउट क्लियरेंस अगर होता है तो फिर लाइव क्लास में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है, तो हमने डाउट क्लियरेंस के लिए सेपरेट सेशंस बना रखे हैं। ऑब्वियसली ये ऑप्शनल है, अगर आपको डाउट है तभी आप ज्वाइन करो, अगर डाउट्स नहीं है तो यू कैन स्किप, ठीक है। एंड लास्टली uh, अगर आप ये कोर्स कंप्लीट करते हो हमारे साथ तो आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलेगा। तो ये कुछ हमारी कोर्स ऑफरिंग्स हैं। uh, अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा है कि ये कोर्स स्टार्ट कब से होगा, तो ये कोर्स हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं नेक्स्ट मंथ से, दैट इज जुलाई। और ये शेड्यूल है इस पूरे कोर्स का और ये भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा। तो हमारा फर्स्ट सेशन स्टार्ट हो रहा है सेवेंथ को और ये कोर्स चलेगा ऑलमोस्ट एंड ऑफ सितंबर तक। तो आप रफली समझ सकते हो कि थ्री मंथ्स का ये कोर्स है। So that's the next point. अब आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे कि what would be the pricing, कितना हमें पे करना पड़ेगा इस कोर्स में एनरोल होने के लिए। तो आपका जो फी है वो इस पॉइंट पे मैंने डिसाइड किया है कि it would be three thousand rupees, ठीक है। बट uh, अगर आप सेवेंथ के पहले ज्वाइन करते हो, सेवेंथ जुलाई के पहले ज्वाइन करते हो, तो फिर आपको एक डिस्काउंट मिलेगा और वो डिस्काउंट होगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तो इफेक्टिवली आपका कोर्स फी हो गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़। और अगर आप हमारे पुराने स्टूडेंट हो और अगर आपने DSMP2 में एनरोल कर रखा है तो आपको एक सेवन फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा। तो इफेक्टिवली आपका कोर्स फी हो जाएगा ट्वेंटी टू फिफ्टी, ठीक है। तो ये प्राइसिंग मैंने सोचा है।
आई रियली होप बहुत ज़्यादा नहीं है, it's affordable. And next question आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि कैसे एनरोल करना है, तो बहुत सिंपल है, आपको जाना है हमारी वेबसाइट पर। वेबसाइट है learn with dot CampusX dot in. वहाँ से आपको जाना है कोर्सेज पर। कोर्सेज में पेड कोर्सेज के अंदर आपको ये कोर्स दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। You can go through this entire thing. दो तीन चीज़ें आप यहाँ पे चेक कर लेना, कोर्स का करिकुलम, कोर्स का शेड्यूल और frequently asked questions. I would definitely recommend आप प्लीज़ जा करके ये डॉक्यूमेंट एक बार स्टडी कर लेना। उसके बाद आप यहाँ पे जा करके कोर्स परचेज कर सकते हो डिस्काउंट वगैरह अप्लाई करने के बाद, ठीक है। सो बहुत सिंपल प्रोसेस है और अगर आप हमारे पुराने स्टूडेंट हो तो आपको ये सब कुछ पहले से पता होगा। Last question and probably the most important question, किसको ज्वाइन करना चाहिए ये कोर्स? सो मैं आपको एकदम सिंपल शब्दों में बताता हूँ कि अगर आप एक ऐसे इंडिविजुअल हो जो डेटा एनालिस्ट या फिर बिजनेस एनालिस्ट प्रोफाइल के लिए टारगेट कर रहा है और आपने बाकी चीज़ें तो मास्टर कर ली हैं like Python, SQL, statistics, but Power BI आप अभी तक फिगर आउट नहीं कर पाए हो और आप Power BI अच्छे से सीखना चाहते हो लाइव क्लास में, तो फिर आप ये कोर्स ज्वाइन करो। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि तीन महीने के बाद जब आप ये कोर्स ख़त्म करके निकलोगे, Power BI में आपको अच्छा खासा नॉलेज हो जाएगा। या फिर अगर आप डेटा साइंटिस्ट प्रोफाइल के लिए ट्राई कर रहे हो बट आपका रास्ता है पहले डेटा एनालिस्ट बनना फिर डेटा साइंटिस्ट बनना, तो भी आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो, ठीक है। मेरा गोल इस कोर्स के साथ बहुत सिंपल है। This is the first course, first paid course जो मैं अपने टीचर्स के साथ लॉन्च कर रहा हूँ। तो मुझे इस कोर्स में क्वालिटी बहुत हाई रखनी है और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छा देना है, विच मीन्स मेरा गोल ये है कि अगर आप मुझे तीन हज़ार रुपये दे रहे हो तो मैं एटलीस्ट आपके लिए ten thousand, fifteen thousand rupees का वैल्यू क्रिएट करूँ, राइट। तो दैट इज़ माई गोल और वो हम लोग मेक श्योर करेंगे अगले तीन महीनों में। सो या आई रियली होप मैं सारी की सारी चीज़ें कन्वे कर पाया इस वीडियो में। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट में लिखना, I I try to reply, ठीक है। So really excited to start this course, I really hope आप भी एक्साइटेड हो। uh, मिलते हैं कोर्स में, बाय।